हेलो एवरीवन, आज बनाते हैं kutchhi dabeli। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और सबने ज़रूर लाइफ में एक बार तो खाई ही होगी। इसे बनाना थोड़ा सा मुश्किल है because ज़्यादा चीज़ें लगती हैं, पर अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो बड़ी इजी से बन जाएगी। यहाँ पे मैंने दो आलू को अच्छे से स्मैश कर लिया है। छः छः टेबल स्पून मैंने यहाँ पे तेल में तीन टेबल स्पून kutchhi dabeli का मसाला डाला है। ये dabeli मसाला आपको किसी भी ब्रांड का मिल जाएगा। मैंने सुहाना का यूज़ किया है। हम इसे घर पे भी बना सकते हैं, बट इससे प्रोसेस ज़्यादा लंबा हो जाएगा। फिर इसमें डाल देंगे हमारे क्रश किए हुए आलू। आलूओं को आप कट करके भी डाल सकते हो, बट स्मैश से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, नमक ज़्यादा मत डालिएगा। अच्छे से लो फ्लेम पे सारी चीज़ों को पका लेंगे। इन सारी चीज़ों से बनाएंगे हम स्टफिंग। यहाँ पे मैंने दो बड़े अनार के दाने लिए हैं। एक बाउल लेंगे हम धनिया पत्ता अच्छे से बारीक कट करके। ये मसाला पीनट है। हरी चटनी लेंगे, बटर, चीज़, यहाँ पे थोड़ा सा प्याज स्टफिंग में डालने के लिए, थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़े से अनार के दाने, ये है कोकोनट का क्रश। ये जो हमारे मसाला पीनट थे उन्हें थोड़ा सा क्रश कर लिया है मैंने, ये भी जाएगा हमारा स्टफिंग में। ये इमली की चटनी है। यहाँ पे ली है बारीक सेव, एक बड़े से प्याज को बारीक कट कर लिया है। अब हम स्टफिंग में ये थोड़े से अनारदाने डाल देंगे, फिर डाल देंगे हमारे मसाला पीनट, प्याज डालेंगे। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से स्प्रेड करके इसमें मिक्स कर लेना है। अब डालेंगे नारियल का बुरादा, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। धनिया पत्ता डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। ये हमारी dabeli की स्टफिंग बनके बिल्कुल रेडी है। अब चलते हैं हमारे पाव की तरफ। अब देखिए, मैं दो टाइप की dabeli बनाने वाली हूँ। एक हम जिसे असेंबल करेंगे और फिर बटर में सेकेंगे, और एक पहले पाव को बटर में सेक लेंगे। तो यहाँ पे मैंने हरी चटनी, हमारी इमली की चटनी, हरी चटनी, दोनों को हम यहाँ पे इस पर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ठीक है, चटनी लगाने में बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा, चटनी से स्वाद और चटपटा आता है। ये हरी चटनी है। हरी चटनी की रेसिपी मैं अपने शॉर्ट में डाल दूँगी। बड़ी ही इजी सी हरी चटनी है, धनिया पत्ता, हरी मिर्ची और नींबू के साथ बनाई है। सारी चीज़ों को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब डालेंगे हमारी स्टफिंग। स्टफिंग को आप चम्मच से उसमें डाल दीजिएगा, बट हाथ से उसे अच्छे से स्प्रेड कीजिएगा। देखिए वो स्टिकी स्टफिंग होती है और वो अच्छे से स्प्रेड नहीं होती चम्मच से, और हमारे पाव भी नाजुक होते हैं। अगर आप चम्मच से करने जाओगे पाव टूट सकता है, इसलिए हाथों से कीजिएगा। देखिए अच्छे से एक साइड में फैला देना है।
अब हम इस पर डालेंगे चीज़। अब यहाँ पे आप ग्रेटेड चीज़ भी यूज़ कर सकते हो। मैंने चीज़ के स्लाइसेस लिए हैं और एक ही स्लाइस को मैंने अच्छे से चार हिस्सों में काटना था। ये देखिए, अगर आपने मेरा वड़ा पाव का वीडियो देखा होगा तो आपने उसमें देखा होगा कि हमने वड़ा पाव में भी ऐसे ही चीज़ के स्लाइसेस को प्लेस किया था। इसे रख देंगे। मैंने चीज़ के स्लाइसेस को बहुत पहले ही बाहर निकाल के रखा था, इसलिए वो थोड़े स्टिकी स्टिकी हो गए हैं। आप क्या कीजिएगा, फ्रिज से तभी निकालिएगा जब आप असेंबल करने वाले हो, तो वो अच्छे से कटेंगे। अब देखिए हमने सारे चीज़ के स्लाइसेस को अच्छे से प्लेस कर दिया है। अब dabeli को हम क्लोज कर देंगे और एक पैन में अच्छा सा घी डाल के या बटर डाल के हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। पैन को अच्छे से बटर से ग्रीस कर लेना है। गैस की फ्लेम को लो रखना और अब इस पे हम हमारी dabeli प्लेस कर देंगे और इसे अच्छे से सेक लेना है। सेकने के लिए एक मिनट काफ़ी है, एक भी नहीं, आधा मिनट। जैसे पाव गोल्डन होने लगे तो निकाल लीजिएगा। ये काम हमें बड़े मतलब सावधानी से करना है। अगर आपकी स्टफिंग बाहर निकल गई तो सारी dabeli ख़राब दिखेगी। अगर आप चाहते हो आपकी dabeli सुंदर दिखे तो नाजुक हाथों से काम कीजिएगा। हल्के हल्के से इसे प्रेस करते रहेंगे जिससे कि हर जगह से अच्छे से सिक जाए। ये देखिए, बस लाइटली गोल्डन हो जाए फिर निकाल लीजिएगा। ये हमारी dabeli बनके बिल्कुल रेडी है। अब इसकी सजावट की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए लेंगे थोड़ा सा प्याज, थोड़ा सा धनिया पत्ता, अनार के दाने, सेव, इन सबको हम अच्छे से एक मिक्सचर बना लेंगे जो हमारा गार्निशिंग में यूज़ होगा। ठीक है, अब इसे आपने अगर स्ट्रीट स्टाइल dabeli खाई होगी तो आपने देखा होगा उसके साइड में बहुत सारा मसाला लगा हुआ होता है। जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई थी ना, उस मसाले को प्लेस करके वो उसी पे आ, सेव, अनारदाने या अपने पीनट्स इनको लगाते हैं। बट यहाँ पे मैंने क्या किया है, देखिए ज़्यादा मसाला नहीं लगाया, बटर में हमने इसे पकाया था तो बटर में भी अच्छे से धनिया पत्ता, सेव वगैरह चिपक रहा है। और वो ज़्यादा मसाला लगा दो ना तो फिर मसाले का ही टेस्ट आता है, पाव वगैरह का टेस्ट इतना नहीं आ पाता। अगर आपको मसाला स्टफिंग ज़्यादा पसंद हो तो आप वैसे ही जो कॉर्नर्स होते हैं ना साइड के, वहाँ पे मसाला प्लेस करके फिर ये जो मैं गार्निशिंग कर रही हूँ वैसे कर सकते हो। सारी चीज़ों में हम इसे डिप करेंगे। ये देखिए सेव वगैरह हमारे अच्छे से लग चुकी है और अच्छे से लग ना भी लगे तो हम गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे ना, वो उसके साथ खा सकते हैं। ये देखिए इसको भी हम अच्छे से इसमें डिप कर लेंगे।
देखिए, मेरा मसाला मैंने साइड से ज़्यादा नहीं लगाया, फिर भी बटर की वजह से सारी चीज़ें उसे अच्छे से स्टिक हो रही हैं। आप चाहो ना तो साइड में ऐसे मसाला लगा लेना और आलू का तो फिर और अच्छे से स्टफ़ होंगी। अब हमारी dabeli बिल्कुल रेडी है, इसे गार्निश कर देते हैं। जो हमने अनार के दाने, सेव, प्याज, सारा हम चीज़ें मिक्स की थी ना, उसके साथ। प्लेट में सारी जगह पे अच्छे से प्लेस कर देना है। सुंदर दिख रहा है ना? थोड़े से मसाला पीनट्स डाल देते हैं। मसाला पीनट्स आप घर पे भी बना सकते हो, नहीं तो पैकेट में जो बाहर मिलता है वो भी यूज़ कर सकते हो। ये हमारी बटर dabeli बनके बिल्कुल रेडी है। देखिए कितनी सुंदर दिख रही है। dabeli बनाना ना थोड़ा सा ट्रिकी है because इसमें बहुत सारी चीज़ें लगती है, बट ये सारी चीज़ें आपको बाज़ार में भी मतलब इजीली अवेलेबल हो जाती हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको बाज़ार से लाना है या घर पे बनाना है। अब यहाँ पे मैंने बोला था ना आपको, मैं तीन पाव की स्टफिंग बना के फिर बटर में फ्राई करूँगी और कुछ तीन पाव को हमने क्या किया है, पहले बटर में अच्छे से सेक लिया है, फिर हमने इसे असेंबल किया है। ऐसी भी बहुत अच्छी लगती है, वैसी भी बहुत अच्छी लगती है। वैसी थोड़ी सी कम मसालेदार होती है और इसमें आप ज़्यादा मसाला स्टफ़ कर सकते हो। देखिए मैंने पाव को बटर में अच्छे से सेक लिया, ज़्यादा नहीं सेकना है और दबाना भी नहीं है because उसमें स्टफिंग भरनी चाहिए। अगर वो फ्लैट हो जाएंगे तो स्टफिंग भर नहीं पाएंगे। वैसे ही जैसे हमने फर्स्ट dabeli में किया था, चटनी को सारी चीज़ों पे लगा दिया है। यहाँ पे मसाला थोड़ा ज़्यादा यूज़ किया है। ये देखिए मसाला डालने के बाद फिर हमने चीज़ स्लाइसेस प्लेस कर दिए हैं। प्याज डालेंगे, धनिया पत्ता डाल देंगे, अनारदाने डाल देंगे। अनारदानों से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए अनारदाने डालने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। इसमें हम भर भर के अनारदाने, सेव और मसाला पीनट्स डालेंगे। इसके पाव हमने पहले ही बटर में सेक लिए थे, तो इसे हमें दोबारा तवे पे सेकना नहीं है, तो स्टफिंग बाहर गिरने का कोई चांस ही नहीं बनता। इसलिए आपको जितना जी चाहे उतना आप गार्निशिंग इसमें ऐड कर सकते हो। और ये देखिए हमारी kutchhi dabeli बनके बिल्कुल रेडी है। अब इसे आप चाय के साथ या फिर यूं ही शाम को जब भी कुछ चटपटा खाने का मन हो तब इंजॉय कर सकते हो। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe to my channel. It means a lot. Bye bye.